मुझे आप से जयादा कुछ रही पूछना सaliśmy ज़र बात इने पूछतिए फ्ती यह वाली कुर्ण के आएत है ना हुम्यूम bilang अक्मलतो लोकुम धिनंकु मुलिय। हेल्यूम अमक्मलतो लोकुम धिनंकु अत्म होalleyak expanding ज हुम्यू जया चाही है नो जो आयत है उस वक्त जैसे मुझे पता चला कि यह वाली आयत जो है क्या उते हैं हज्जित अलविदा के मौगे पर हुई मतलब यौम रदीब के मौगे पहले हुई तो मुझे इसके बारे में थोड़ा वाज़ा कर देंगे तो महरवानी आपकी किताब मैं किताब के किताब की आपको दिकाऊँगे ये कताब अलमनाकिप अलमवफग अबन अफ़्य मैं आपकालराजम्य ये कताब चिपी है नहीं सना 2005 मैं उसके पर बरह करो जो येहां पर फिदीस नकिल करतें वो قबू सीरि उँ खुदरीस है गदीर खुम के दिन लोगों को बुलाया अमर बमाकान तह्त शजर मिन शवकी फखुम यह वहां पे दरखते दरखते के नीचे वहां पे बहुत कांटे पड़ेते हैं उन्होंने फर्मा यह जहां पे जारू लगाओ फिम्मा लगाओ जारू लगाया लगा लगाया वजालिके यवाओ के वजुम जवर्ड़ के बलाद के बलंड किया यहां तक कि इन दोनों के बाजू के बगल के जो नीचे ना इनके सफेधी नवजराई क्योंकि उस जमाने में लोग पैंते थे ये जो अहराम का जो लिबास होता ना एक शाल कांदों पे डालते थे तो ये इनसान के जो बाजू और पहलू उखते थे ये सूरज की वज़े से जल जाता था ये इसका रंग जो है ना बिलकुल टैंड होता था यान समझते हैं ना और बगल जहां बगल के नीचे जो है ये सुफैद रहता है क्योंकर उदर सूरज नहीं पड़ती है तो इतना बुलंद किया कि दोनों के बगलों के सुफैदी नजर आई तो एसी वक्त आया ना दो है पर नबी सुफैद नने फरमाया ल्लाहू एक्माल इसमान नी विर्दा रालमी वरिदा रभ रदा रालमी बुलाए ले अ्ल्ह बराह है ल्लाह का शुकुर है कि उसने दीन कामल किया न्मत ते थे इसमान रदीन है और अलियो अलेज़ सलाम की बिलाइउस अर्जिया फ़र फ़र माली वाला वाला वाडाला नहां पे शेहर प्ड़िया आ हसान बनंसाबित ने का कि मुझे इज़ दो कि मैं इस मौकिया पे शायरी करूं तो शायर तीप्सन शेहर तो ये अशारे में उनका तर्जमानी करता है अशार बड़े प्यारे है उसमें टाइम लगेगा ये किताब है शवाहिद तन्जिल ये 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 किताब नहीं थी ये आप लोगों की किताब थी ये पहले आपके किताब देखे है वो अहले सुन्द वो जमात की जिड़ा भे है बिलकुल बिलकुल मैं आपको दिकादेताँ भी अभी मुफ़क अबन अभारसी था ना मैं आपको उसका तर्जमा दिकादेताँ किताब अलगाहिद अलमाई अहनाफ उनके जिल्द नमर तीन है यह पिये सन 1993 में इस किताब मैं मैं आपको लेकर चलता हूं सफ़ा नमर पाई सव तेयस में आपने पूछा कि यह किस वर्ते से तालुक रखता था यह अहनफीता यह किताब यह सफ़ा नमर पाई सव तेयस में मुलाइजा करें और ये जिन्दगी नामा है 1718 बायाग्रोफी नंबर 1718 सफ़ा नंबर 529 अल्मवफग इबन अहमद इबन मुहम्मद इलमकी यहाँ पे उनकी जिन्दगी है अदीब फादिल लहुमा अरिफत बिल्फिक्ष वालएब वर्वा मुसन्फात फुलान वमात सना फम्स, समन्मवफ उस्तिन वखमसी सना 556 में इसकी वफाते वाख़ इल्म अल्रबियत यहाँ जिन्दग्षरी अदब में, फनुन अदब में जिन्दग्षरी का शादिरता अच्छा तो यह शिया नहीं था अच्छा यह किताब जो है ना शवाहिद तन्जिल यह जो उसकी है और भी वो भी गेर शिया वो भी जहराँ अहनाफ में से अहनाफ में से मैं उसका भी दिखा दूँ आपको जिन्दगी नमा पहले पर उसका अधादीस में लिका दो यह किताब अलजवाहिरुलमुदिया फी तबकात इलहनफिया चाब हैदरावाद दकन पहली चाब जो पुरानी चाब है अधरावाद दकन में एक किताब चपपी है इसके कताब में मुलाहिज़ा फर्माइए यह सफ़नों तीन सावड़ थीस है तबकात अहनाफ में कौन है अदू अबईल्लाई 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 अश्ब्न अधंद अबन मुहम्मद अभन हसकान अबुल कास्म अलहज़ा, मिंदुरियत है फुलान बलि रवा उन हो अन हो अफ़ध अबुल हसनदारे रिकुतनी खब अचाफ़ अबुल हसनदारे कुतनी का या उस्ताद भी था उसके आलाते जिनादे जिन्दी आप लिखें ज्याद्व पक्त लेने की जरूरत नहीं इस किताब में मुला इस मुलाहיז कुछ अर्मी रृनातीया, समया हैया भूहayingता देना अर्माइना, सर्षकेलों वामझाती वृनाईता Сबक अ किरते है मुलाहिणता क्या है यहां पर रवायत है मुलाइज़ा फर्माएँ शहर इकनावशिव से अबो फुरेरे से रवायत करते है अबो फुरेरे से रवायत करते है जो लोक अठारा दिलहुचा याने रोजे गदीर खुम को रोजा रखके आल्बाव उसको साथ महीनों का यानि पांच सालों का साट मैंनों के रोजे का सवाव उसके उदे देता है और यह यव्म गदीर खुम है अच्छा फिर अगले सा फिम है अबू सधीन खुद्री से सफिये सफ़ह नमर फांचसो अटाओं है अबू सधीन खुद्री सjem रिभायत करते है कि नबी नभी अक्ता गैंध के लुइ तोई जम्ले है कि रसुल पाक व्हूलियों आनलगा शूकर की में अमीर अल्यम्मुनिय आले आश्यम की बिलायत से और मेरी रिसालत से अल्ला राजी है और मैंने दीन को कामिल किया और भी बहुत सार रिवायात हैं इसी किताब में दूसरे किताबों में तारीख अपने असाकर वगएर में तो मैं अक्तिफा करता हूँ इसी पर जी और मज़ीद कुछ है जी मुझे तो यह समझ में आ गया कि यह यहां में गदीर के मुद्धे प्रेश आया